नमस्कार, बहुत स्वागत है, देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi। एक राशि जिसकी आजकल बड़ी चर्चा है, उसके बारे में आज एक खास जानकारी लेकर के उपस्थित हूं। संभवतः इस विषय पर बहुत सारे ज्योतिषियों ने बहुत सारे कार्यक्रम कर दिए होंगे, क्योंकि ये विषय चार छः दिन हम विलंब से आप तक पहुंचा रहे हैं। विगत 15 मार्च 2023 को शनिदेव कुंभ राशि में टहलते हुए शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश किए हैं। यह नक्षत्र राहु का नक्षत्र है, जो उस राशि पे संचरण अभी कर रहे हैं जिस पर शनि की पूर्ण दृष्टि भी है, परंतु यह दृष्टि नीच दृष्टि है। शनि मेष राशि को नीच दृष्टि से देखते हैं, अर्थात शुभ नहीं है यह दृष्टि। तो आज हम दो खास राशियों की चर्चा करेंगे। पहली राशि कुंभ, क्योंकि इन्हीं की राशि में शनिदेव चल रहे हैं और इसी राशि में शतभिषा नक्षत्र, जिसे शततारका भी कहते हैं, जो राहु का नक्षत्र है, पड़ता है, जिसके बारे में पिछले दिनों हमने 12 राशियों पर इसका प्रभाव बताया था, दर्शाया था। और दूसरी राशि है जिस पर हम चर्चा करेंगे वो है मेष। मेष क्यों? क्योंकि इसी राशि में राहु अभी चल रहे हैं। तो पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि कुंभ पर क्या कुछ बहुत निगेटिव प्रभाव है या कुछ बहुत पॉजिटिव प्रभाव है। इसका एक बहुत बारीक और सटीक हम आपको आज विश्लेषण बताने जा रहे हैं। बहुत दिनों बाद इस तरह से हम आपको एक कार्यक्रम प्रस्तुत कर रहे हैं आज। मित्रों, पहली चीज तो ये कि जो राहु है ये शनि से इतर नहीं है। तो सामान्य रूप से शनिदेव वृद्ध ग्रह कहे जाते हैं। काफी बड़ी उम्र के बाद इनका प्रभाव दिखता है, जैसे 50, 52, मैं तो वैसे 55 कहता हूं, जो मेरा शोध और अनुभव है कि 55 वर्ष से पहले शनि का प्रभाव दिखता नहीं। अगर किसी की कुंडली में 20-22 वर्ष में शनि की दशा आ जाए तो वो 50 तक का दिखने लग जाता है। समय से पहले कोई बहुत मैच्योर दिखता है, बाले, बाल वगैरह पक जाते हैं, निर्णय नहीं ले पाता है, वृद्ध दिखने लगता है, तो समझिए कि इस पीड़ित शनि का प्रभाव उस पर दिखाई देता है।
तो पहली चीज तो ये कि जो शनि वृद्धावस्था में फल देते वो शतभिषा नक्षत्र में तुरंत फल देंगे, क्योंकि राहु का नक्षत्र है। एक ऐसे घर में आप, आप इसको, इसका एक अलग तरह का विश्लेषण समझें। एक ऐसे घर में शनि ने प्रवेश किया, एक ऐसी गाड़ी पर शनि ने प्रवेश कर लिया जिसकी गति बहुत तेज है, बहुत स्पीड वाली चीज पर शनि अचानक आ गए, तो आपकी कुंडली में राहु और शनि का जो सिचुएशन होगा उसी के अनुसार शनिदेव फल देंगे शतभिषा में आने के उपरांत। जो भी आपकी कुंडली में शनि राहु की उपस्थिति है उसी के अनुसार कुंभ राशि वालों को स्पेशली ये फल देने वाले हैं। नंबर एक। दूसरी चीज, जो चीजें बहुत समय से घिसिट घिसिट कर चल रही थी, खींच रहे थे जबरदस्ती का, भाई साहब वो चीज संपादित हो जाएगी, निष्पादित हो जाएगी, निपट जाएगी। जैसे कहीं कोई लेन देन फंसा हो, कोई जमीन का विवाद फंसा हो, कोई तलाक का केस फंसा हो, जबरदस्ती रिश्ते को खींच रहे थे, वो चीजें बिल्कुल संपादित हो जाएंगी, उनमें गति आ जाएगी, क्योंकि शतभिषा में शनिदेव ने प्रवेश किया। स्पेशली हम कुंभ राशि की चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि कुंभ में ही ये सब कुछ होने जा रहा है। तो कुंभ वालों के लिए एक तरह से प्रसन्नता का समय है, शुभता का समय है, दिव्यता का समय है। पहली चीज। दूसरी चर्चा हम कर देते हैं मेष वालों का। दो कारण हैं, एक तो शनिदेव की दृष्टि, दृष्टि तो खैर सिंह पर भी है, दृष्टि तो खैर वृश्चिक पर भी है, देखा जाए तो दसम दृष्टि, लेकिन चूंकि राहु बैठे हैं और इन्हीं के नक्षत्र में आए हैं और इसी नक्षत्र पर ही हम एक कार्यक्रम कर रहे हैं, तो मेष वालों की जहां तक बात है, आपके थोड़े से दुख बढ़ सकते हैं, क्योंकि करेला नीम चढ़ेगा। तो आपको अपने निर्णयों पर सौ बार सोचना होगा। देखिए, जब कष्ट आना होता है तो हमारी बुद्धि को हर लेते हैं शनिदेव या ग्रह, कोई भी नाम ले लीजिए, शनिदेव का नाम लीजिए, ग्रह का नाम लीजिए। हमारा भोग एक तरह से प्रधानता को प्राप्त कर लेता है।
हम एक तरह से अपने भोग को ज़्यादा प्राप्त करने लग जाते हैं। तो इस चीज़ पर हमें बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करना होगा, समझदारी से काम लेना होगा। स्पेशली मेष राशि वालों से हमारा आग्रह है, आप दोनों क्या करें, कैसे हम इस, जैसे कुंभ वालों के लिए तो प्रसन्नता का विषय, लेकिन फिर भी और मस्तिष्क आपका शार्प रहे, सटीक निर्णय सही समय पर लें आप, इसके लिए गायत्री मंत्र का जाप बढ़ा दीजिए और बहुत पंक्चुअल अनुशासित जीवन शैली आप लेकर के चलिए। बस ये दो चीज़ों पर आप ध्यान दे दीजिएगा, सब कुछ आपका सामान्य होगा। अक्टूबर तक की ये सिचुएशन है, छः महीने का ये सिचुएशन है जिस पर आपको विशेष फोकस करना पड़ेगा। फिलहाल आज के इस खास अंक में बस इतना ही। आप दोनों को हमारी शुभकामनाएं हैं और आप लोग प्रसन्न रहिए, हंसते खिलखिलाते रहिए। और नवरात्रि के पावन अवसर पर कुछ अनुष्ठान वगैरह हो रहा कार्यालय में, उस पर ध्यान दीजिएगा। और पटना, रांची, लखनऊ आदि शहरों में हम आ भी रहे हैं, तो आप मिलने के लिए समय भी ले सकते हैं। हमें अनुमति दीजिएगा, नंबर चल ही रहा है। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीप, व्यापार के लिए बुध ग्रहदीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रहदीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रहदीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रहदीप। दीप एक, खुशियां अनेक।